नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम। और जिस तरीके से बड़ा शोर शराबा हो रहा था, ढोल पीटा जा रहा था कि Delhi में जब Kejriwal शपथ लेगा तीसरी बार तो वहाँ एक लाख लोग इकट्ठा होंगे, लेकिन Kejriwal की पार्टी की ये पोल जल्दी खुल गई और Kejriwal के सामने एक शर्मनाक स्थिति पैदा हो गई कि अब शपथ ग्रहण की जो संख्या है उसको किस तरीके से भीड़ की संख्या बढ़ाया जाए और इसके लिए Kejriwal और उसकी पार्टी ने जो रास्ता अपनाया है उसकी चारों तरफ से आलोचना हो रही है। Kejriwal ने अपने शपथ ग्रहण में भीड़ दिखाने के लिए शिक्षा निदेशालय को यह आदेश दिया कि वो एक सर्कुलर जारी करे और इस सर्कुलर में कहा गया है कि हर प्रिंसिपल अपने वाइस प्रिंसिपल के साथ में 20 टीचरों को लेकर शपथ ग्रहण में आएगा। उसके साथ साथ जो कोऑर्डिनेटर काम करते हैं स्कूलों में, चाहे वो हैप्पीनेस कोऑर्डिनेटर हो या दूसरे कोऑर्डिनेटर हो, उनको भी आना अनिवार्य होगा। इसके साथ साथ जो कुछ कहा गया और जब इसकी आलोचना होने लगी, bharatiya janata party के विजेंद्र गर्ग हों या फिर कपिल मिश्रा जैसे, सब ने कहा कि इस तरीके से आपको क्या जरूरत थी भीड़ बढ़ाने के लिए, आप जबरदस्ती लोगों को बुलाना चाहते हैं, आप इस तरीके से भीड़ बढ़ाने के लिए इतना परेशान क्यों हैं। कपिल मिश्रा ने लिखा कि आप शपथ ग्रहण में अन्य ग्रहणों को क्यों शामिल कर रहे हैं और किस तरीके से आप इतने हताश हो गए कि आपकी शपथ ग्रहण में लोग आने को राजी नहीं हैं। वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ा झटका इसी कड़ी में एक और लगा कि Kejriwal को जो गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स एसोसिएशन है उसने अब पत्र लिख दिया है उपराज्यपाल को, जिसमें उन्होंने मांग की है कि ये जो सर्कुलर है जिसमें बाध्यता जारी की गई है टीचरों के आने के लिए, उसको केवल निमंत्रण या आमंत्रण के तौर पर देखा जाए और टीचरों पर छोड़ा जाए कि वो आना चाहें या न आना चाहें। लेकिन यहाँ जो कुछ किया गया है उसमें बहुत बड़ा पेच है। इस सर्कुलर में स्पष्ट है कि इन टीचरों की जो लिस्ट है पंद्रह तारीख तक यानी आज तक शाम तक शिक्षा निदेशालय पहुंच जाएगी और उसके बाद जब गेट के ऊपर से टीचर्स अंदर जाएंगे उसकी लिस्ट के साथ उनकी अनु-, अनुपस्थिति और उपस्थिति दोनों दर्ज किए जाएंगे और हो सकता है कि अगर वो वहां न पहुंचे तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती है। पहली बार होगा देश के अंदर जब किसी मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री की शपथ ग्रहण में इस तरीके से सरकारी कर्मचारियों को जबरदस्ती आने का फरमान जारी किया गया होगा। इसके साथ साथ उम्मीद Kejriwal की पार्टी ने यह लगाई है कि हर स्कूल से अगर 20 टीचर आएंगे, उनके दो चार रिश्तेदार आएंगे तो करीब करीब तीस हजार लोगों का जुगाड़ इस तरीके से हो जाएगा। उसके अलावा, अ, Manish sisodia ने जो जानकारी दी है उसके अनुसार जो जो लोग इस शपथ ग्रहण में आ रहे हैं वो भी अब चौंकाने वाली बात है कि किस तरीके से भीड़ बढ़ाने के लिए ये पार्टी लोगों को जबरदस्ती यहाँ बुला रही है। और इसमें जिन लोगों को बुलाने का फरमान है, मनीष ने कहा है कि सरकारी स्कूलों के शिक्षक, प्रधानाध्यापक, चपरासी आदि के अलावा ओलंपियाड में मेडल पाने वाले छात्र भी हमने बुलाए हैं। मोहल्ला क्लिनिक में और सरकारी अस्पतालों के जो डॉक्टर हैं उनको बुलाया गया है, बाइक एम्बुलेंस चलाने वालों को बुलाया गया है, मेट्रो के ड्राइवर, सिग्नेचर ब्रिज के आर्किटेक्ट, डोर स्टेप डिलीवरी के नाम पर जो Kejriwal ने एक भर्ती की थी अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं की, जिनको सैलरी देने का काम किया था, उनको भी बुला दिया गया है।
सफाई कर्मचारियों को भी आने का फरमान जारी हुआ है। दमकल विभाग के जो कर्मचारी हैं उनको बुलाने का फरमान जारी कर दिया है। Delhi के फरिश्ते के नाम से जो एक योजना के तहत लोगों को रजिस्टर किया गया था उनको बुलाया गया है। बस के जो मार्शल Kejriwal ने रखे थे, जो ज़्यादातर बसों में सोते हुए नजर आते हैं या फ़ोन पर वीडियो देखते हुए नजर आते हैं, वो आज तक उन्होंने कोई ऐसी घटना रोकी हो, इक्का दुक्का घटना को छोड़ दें तो वो केवल और केवल सैलरी लेने के लिए Kejriwal की पार्टी के कार्यकर्ताओं को मार्शल बनाकर बिठा दिया गया है। और इससे जो ड्राइवर है वो भी परेशान है, क्योंकि ड्राइवर हर समय अलर्ट रह के गाड़ी चलाता है, लेकिन उसको पंद्रह हज़ार भी सैलरी नहीं मिलती, जबकि इन मार्शलों को बाईस हज़ार सैलरी Kejriwal देता है, उनको भी बुलाया गया है। इसके अलावा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को आने का फरमान दिया है और Delhi के जो किसानों के नाम पर कुछ भीड़ और भी बुलाने की कोशिश की जा रही है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि Kejriwal ने जो ऐलान किया था कि एक लाख से ज़्यादा लोग उसकी शपथ ग्रहण का साक्षी बनेंगे, उसके जो आंतरिक सूत्र हैं और जो एल I you की रिपोर्ट रही होगी उसमें कह दिया गया होगा कि उसके शपथ ग्रहण में बीस हज़ार आदमी भी मुश्किल से पहुंचेंगे। और यही वजह है कि Kejriwal ने पहले टीचरों के लिए फरमान जारी किया स्कूलों में और उसके बाद इस तरीके से जो अन्य उससे जुड़े हुए जो उसके कार्यकर्ता जिन्हें उसने नौकरी दी थी अलग अलग तरीके की नीति बनाकर उन सभी को बुलाकर अब उस भीड़ की भरपाई करने की कोशिश की जा रही है जो नहीं आने वाली है। Kejriwal को ये लगता है कि अगर कुर्सियां खाली रह गई, लोग कम दिखे तो पूरे देश में थू-थू होगी और ये दावा गलत साबित हो जाएगा कि Kejriwal के साथ में पूरी Delhi खड़ी हुई है। हालांकि Kejriwal की पार्टी को तिरपन प्रतिशत मत जरूर मिले हैं, लेकिन उनके पीछे कारण क्या है वो सारी चीज़ें खुलती हुई नजर आ रही हैं। और उसको लेकर एक और बड़ा अब चौंकाने वाला जो मामला आ रहा है वो shaheen bagh से आ रहा है कि shaheen bagh में अभी तक जो प्रदर्शन चल रहा था वहाँ पे महिलाओं की रात दिन भीड़ दिखाई देती, अब वहाँ पर भीड़ दिखाई नहीं दे रही है। बार बार लाउड स्पीकर से ये ऐलान किया जा रहा है कि आप यहाँ आइए, इसका समर्थन कीजिए, लेकिन अब जो भीड़ है वो तितर बितर हो चुकी है। और उसकी सबसे बड़ी वजह बताई जा रही है कि अब तक जो उस भीड़ को फंडिंग हो रही थी उस फंडिंग में अब कमी आ गई है, जिसकी वजह से लोग वहां आने से कतरा रहे हैं। और शायद जो पहले 500 से 700 रुपये पर शिफ्ट का मिलता था वो भी घटकर 200 या 300 रुपये हो गया है, जिसकी वजह से न महिलाएं आ रही हैं, न उनके बच्चे वो आ रहे हैं और ना ही वहाँ जो आसपास पुरुष जाकर खड़े हो जाते थे वो दिखाई दे रहे हैं। और इसको लेकर एक और नया जो डेवलपमेंट हुआ है shaheen bagh को लेकर के, जब टाइम्स now के प्रोग्राम में गृहमंत्री Amit Shah से सवाल पूछा गया था कि क्या वो shaheen bagh के लोगों से मिलना चाहेंगे, तो उन्होंने कहा था कि मेरे यहाँ तीन दिन में अपॉइंटमेंट मिल जाता है, कोई भी आकर मिल सकता है और अगर shaheen bagh की महिलाएं भी चाहती है मिलना, अपनी बात रखना, तो वो भी अपॉइंटमेंट लें और मैं उनसे भी मिलूंगा। और उसके बाद shaheen bagh की तरफ से ही पहल की गई और अब उम्मीद ये जताई जा रही है कि शायद कल ये shaheen bagh के जो लोग हैं वो गृहमंत्री Amit Shah से मिलने जाएंगे और ऐसा लगता है कि उनसे मिलने के बाद ही इस पूरे धरने और ड्रामे को ख़त्म करने की घोषणा भी कर दी जाएगी, क्योंकि फंडिंग पूरी तरह बंद हो चुकी है और केंद्र सरकार जिस तरीके से अड़ी हुई है उसके बाद इन लोगों के पास कोई चारा नहीं रह गया है। Congress party पहले ही इनसे दूर हो गई है जब से चुनाव का रिजल्ट आया है, क्योंकि कांग्रेस को जीरो मिलने की वजह से कांग्रेस ये मान के चल रही है कि पैसा उन्होंने खर्च किया, Kejriwal ने भी खर्च किया, लेकिन सारा का सारा फायदा केवल Kejriwal को मिला है, इसलिए कांग्रेस अब shaheen bagh से दूर होती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि इस मामले में जो बॉलीवुड के तमाम अर्बन नक्सली हैं वो कूदने की कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि हमने आपको बताया था, अनुराग कश्यप वहां पहुंचा, उसने उन लोगों के साथ बिरयानी खाई, लेकिन अब उससे लोगों पर असर नहीं पड़ रहा। और आज जिस तरीके के बयान महिलाओं ने वहां पर दिए हैं, उनका यही कहना है कि अल्लाह ताला की मेहर से हमारे जो वजीर आला हैं और वजीर खास हैं वो हमारी बातों को सुनने को राज़ी हैं, तो हम उनसे मिलने ज़रूर जाएंगे और वो भी अल्लाह के बंदे हैं, इसलिए हम उनकी बात भी मानेंगे। यानी कि वहाँ जो महिलाएं बैठी हैं या जो पुरुष हैं, अब उनकी जो भाषा है वो भी बदलती हुई नज़र आ रही है, उनकी जो टोन है वो भी बदलती आ रही है। और इसका मतलब ये है कि जल्द ही ये shaheen bagh का पूरा का पूरा दिशाहीन ड्रामा खत्म होने वाला है और इससे जिसको फ़ायदा उठाना था उसने फ़ायदा उठा लिया है। Arvind Kejriwal ने इसका फ़ायदा पूरी Delhi में उठाया। Congress party इस पूरे मामले में एक तरीके से ठगी गई। कांग्रेस को ये उम्मीद थी कि दो चार सीटें उसे भी मिल जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेकिन shaheen bagh का पूरा ड्रामा रचने वाला अमानतुल्लाह खान फिर से विधायक बन गया और उसे उम्मीद थी कि इस बार उसको मंत्री पद मिलेगा, लेकिन अभी तक जो घोषणा हुई है Kejriwal की पार्टी की तरफ से कि जिन लोगों को शपथ दिलाई जानी है उनमें ज़्यादातर वही लोग हैं जो पिछली बार भी मंत्री रहे थे। तो अमानतुल्लाह को अभी तो मंत्री पद नहीं मिलेगा, लेकिन वो उम्मीद कर रहा है कि उसको शायद कुछ फ़ायदा इससे हो जाएगा। और इस समय जो मंत्री बनाए जाएंगे सत्येंद्र जैन, कैलाश गहलोत और गौतम और इसके अलावा जो दूसरे गोपाल राय, Manish sisodia और Arvind Kejriwal, ये मंत्री होंगे। तो निश्चित तौर पर बाकी किसी के लिए समय नहीं। और इसके साथ साथ इस पूरे मंत्रिमंडल में एक बार फिर से किसी महिला को नहीं रखा जाएगा, इसको लेकर अलका लांबा ने भी कटाक्ष किया है। जो कभी अलका लांबा Arvind Kejriwal की सबसे बड़ी स्पोक्स पर्सन हुआ करती थी, तमाम बड़ी बड़ी बातें करती थी Kejriwal की प्रशंसा में, अब उसी अलका लांबा ने एक ट्वीट किया है और कहा है कि महिला मुक्त मंत्रिमंडल एक बार फिर से Arvind Kejriwal बनाने जा रहे हैं और इस बार भी महिला को मंत्रिमंडल में जगह नहीं दी गई है। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि एक बार महिला को इन्होंने जगह दी थी, राखी बिड़लान को मंत्री बनाया था, उसके बाद राखी बिड़लान को हटाने के बाद दोबारा से किसी महिला को मंत्रिमंडल में नहीं रखा गया। तो Kejriwal और उसकी पार्टी जो कहती है कि हम महिलाओं का सशक्तिकरण कर रहे हैं, वो बिल्कुल झूठ है। महिलाओं को वो अपने मंत्रिमंडल में रखने लायक भी नहीं समझते हैं। ये है उनका महिलाओं के प्रति रवैया। और Delhi की महिलाओं को झांसा देने के लिए Kejriwal ने बसों में यात्रा फ्री की थी, लेकिन अब ऐसी खबरें भी आ रही हैं अंदर खाने कि ये फ्री यात्रा वाला ड्रामा जल्द ही खत्म होने वाला है, क्योंकि डीटीसी इसको लेकर और क्लस्टर बसों का जो पूरा का पूरा ऑपरेटिंग कंपनी है वो भी इससे खुश नहीं है। दूसरी तरफ ड्राइवरों में और बसों में जो अव्यवस्थाएं फैल रही हैं, इसकी वजह से जो पुरुष टिकट लेकर चलते हैं उनको सीटें नहीं मिल पाती हैं और वो भी इसका विरोध कर रहे हैं। तो निश्चित तौर पर Kejriwal को पता चल गया है कि ये फ्री वाला ड्रामा अब चलाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे जो फ़ायदा लेना था वो फ़ायदा मिल चुका है और उस फ़ायदे को अब केवल और केवल उसे भुनाना है और भुनाने के लिए वो दूसरे तरीके के नए नए शगुफे, नए नए प्रपंच अब रोज़ रचेगा और उसके लिए Delhi को तैयार रहना चाहिए, क्योंकि शपथ ग्रहण में ही उसने इतना बड़ा ड्रामा कर दिया। टीचर्स को बुलाकर ज़बरदस्ती उनको फरमान जारी कर दिया, जिसको लेकर टीचर्स एसोसिएशन उपराज्यपाल के पास पहुंची। उधर BJP ने भी राज्यपाल से मांग की है कि इसको अनिवार्यता इसकी ख़त्म की जाए, बाध्यता ख़त्म की जाए, लेकिन Kejriwal के ऊपर इन चीज़ों का असर अब पड़ेगा इसकी उम्मीद कम है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा घमंडी पहले से ही है। लेकिन अब उसको पता चल गया है कि दोबारा से जनता की तरफ से उसको वोट मिला है, तो वो इसी तरीके के नए नए प्रपंच रोज़ रोज़ करेगा और इसी तरीके से जो सरकारी कर्मचारी हैं उसको फ़ायदे, उनके फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि Kejriwal जो ये कहता था कि सरकारी खर्चे पर प्रचार नहीं होना चाहिए, सरकारी खर्चे पर विज्ञापन नहीं दिए जाने चाहिए, उसने अपने शपथ ग्रहण का जो विज्ञापन है वो आज सभी अखबारों में निकलवाया है। पूरे पेज का अखबार में विज्ञापन है और उसके द्वारा उसने लोगों से अब उसके शपथ ग्रहण में आने की गुहार लगाई है। वजह यह है कि उसे लगता है कि शायद मैदान खाली रह जाएगा, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जनता की गाड़ी कमाई का जो टैक्स का पैसा है उसको किसी भी मुख्यमंत्री को इस तरीके के बेकार के प्रचार में, मिथ्या प्रचार में खर्च करने का अधिकार क्या मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट पहले ही कई बार टिप्पणी कर चुका है। लेकिन ये राजनीति है कि मानती नहीं, और खासकर Kejriwal जैसी सड़क छाप राजनीति तो इसको मानने को राजी नहीं है। आज भी करोड़ों रुपए इस विज्ञापन के नाम पर उड़ाए गए और इसकी वजह एक ये भी है कि ऐसा विज्ञापन देने से वो उन मीडिया वालों को उनका हिस्सा भी दे रहा है जिन्होंने उसको जिताने में बड़ी मदद की और उसके झूठ को छिपा कर रखा, उसकी जो बड़ी बड़ी बातें थी उनको फ्रंट पेज पर छापा, लेकिन उसके खिलाफ जो सवाल थे, जो आरोप थे, उनको दबा कर रखा। अब इसका इनाम Kejriwal ने मीडिया को देना शुरू कर दिया है। यही वजह है कि आज सभी अखबारों में बड़ा बड़ा पहले पेज पे एक बड़ा इश्तिहार छापा गया, उसी तरह से टीवी चैनलों पर भी इश्तिहार चल रहे हैं और ये सब उनको पैसा देने का एक अलग तरीका है। जय हिंद, जय भारत।